Hello kids, आज की इस वीडियो में हम एक कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है प्रणाम। तो प्रणाम किसे कहते हैं? नमस्कार को। जब हम किसी का आदर करते हैं तब हम उसे नमस्कार करते हैं, प्रणाम करते हैं। तो इस कविता में किसको प्रणाम किया गया है? भारत माँ को। हमारा देश कौन है? भारत। और हमने उसे यहाँ पर एक माँ के रूप में माना है। हमारे देश का वर्णन किया गया है इसमें। इस कविता में माँ को किसे माना है? हमारे भारत देश को। तो बच्चों, आओ हम सब मिलकर उस भारत माँ को आदर से प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं। तो चलिए कविता शुरू करते हैं। ओ माँ, तुझे शत शत प्रणाम। माँ कौन है यहाँ पर? भारत माता, हमारा देश। तो हमने उसे क्या कहा है? हमने उसे माँ कहा है। शत शत, शत शत का मतलब है सौ सौ। हे भारत माता, हम तुम्हें सौ सौ बार प्रणाम करते हैं। तुझ पर कुर्बान है आवाम। आवाम होता है जो देश के लोग होते हैं, जो हमारे भारत देश में लोग रहते हैं उसे क्या कहते हैं? आवाम। तो पूरा आवाम क्या करना चाहता है? तुझ पर कुर्बान होना चाहता है। कुर्बान का मतलब होता है न्योछावर होना चाहता है कि हे माँ, हे भारत माँ, तेरे लिए हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। तेरे जिगर के टुकड़े हैं हम। क्या हैं हम? जिगर मतलब होता है दिल, हृदय। तो जो भारत माँ का दिल है, तो वो कहते हैं कि हम तेरे जिगर के टुकड़े हैं, तुझ पर ना संकट आने देंगे। हम भारत माँ तुझ पर कोई भी संकट मतलब मुसीबत नहीं आने देंगे। कटवाना पड़े सिर तो भी, अगर इसके लिए हमें सिर भी कटवाना पड़े तो हंस हंस के जान गवा देंगे। हम अपने प्राण हंसते हंसते न्योछावर कर देंगे। तो क्या कहते हैं कि ओ माँ, तुझे शत शत प्रणाम, तुझ पर कुर्बान है आवाम, तेरे जिगर के टुकड़े हैं हम, तुझ पर ना संकट आने देंगे। अब हमारा सेकंड पैराग्राफ है, कटवाना पड़े सिर तो भी हंस हंस के जान गवा देंगे। अगर हे माँ तेरे लिए हमें अपनी जान भी देनी पड़े तो अब हम हंसते हंसते उसे कुर्बान कर देंगे।
तेरी खातिर माँ हमारे पूर्वजों ने दिए बलिदान। तो बच्चों, हमारे आज़ादी के लिए, भारत माँ को आज़ाद कराने के लिए पहले हमारा देश किसके अधीन था? अंग्रेज़ों के गुलाम था। तो उसे आज़ाद कराने के लिए जितने हमारे ये भगत सिंह है, राजगुरु है, गांधी जी, कितने अपने क्रांतिकारी सुने होंगे जो हमारे पूर्वज थे, उन्होंने कितना बलिदान दिया है इस माँ के लिए। ऐसा वर दे, ऐसा आशीष दे माँ, चारों ओर सुख शांति हरियाली हो। हे भारत माँ, आशीष मतलब आशीर्वाद। हे भारत माँ, हमें ऐसा आशीर्वाद दो जिससे चारों तरफ सुख शांति और हरियाली हो, चारों तरफ हरा भरा हो। ओ माँ तुझे शत शत प्रणाम, माँ तुझे शत शत प्रणाम। हे भारत माता, हम तुझे सौ सौ बार प्रणाम करते हैं। ओके बच्चों, ये हमारे एक देश प्रेम की जो भावना होती है ना अंदर से, तो ये जो बच्ची है ये भारत माँ से बस यही अपने मन की बात, अपने मन की भावना, एक देश प्रेम की भावना इस कविता के माध्यम से बता रही है।